नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं इस चैनल पे आपको दवाइयों से जुड़ी जानकारी और हेल्थ से जुड़ी जानकारी देता रहता हूं। इसी के चलते दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं betnesol injection के बारे में। दोस्तों ये betnesol injection बहुत ही जो है महत्वपूर्ण दवाई हो जाती है एक प्रकार से। तो इसके बारे में संपूर्ण जानकारी पाने के लिए, जैसे कि ये जो betnesol है ये आखिरकार है क्या, किस क्लास की ये दवाई होती है, क्या क्या इसके यूजेस हैं, pregnancy में इसका यूज़ जो है क्यों करते हैं डॉक्टर, और साथ ही इसके साइड इफ़ेक्ट क्या आते हैं, और दोस्तों इस इंजेक्शन को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, ये सभी चीज़ों को जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही अगर आप अपने YouTube channel simple pharmacy study पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दिखाना। तो चलिए दोस्तों फटाफट बात कर लेते हैं betnesol injection के बारे में। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि जो betnesol injection है इसका कंपोजिशन क्या है। betnesol दवाई का ब्रांड नेम है, लेकिन जो इसके अंदर मेडिसिन है वो है दोस्तों betamethasone. और इस इंजेक्शन की दोस्तों एमआरपी की बात करें तो बहुत ही सस्ता इंजेक्शन है, चार पाँच रुपए के एमआरपी में आपको मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है। क्लास ऑफ ड्रग की बात कर लेते हैं कि ये जो betnesol है ये आखिरकार भाई है क्या, किस क्लास की दवाई है। तो दोस्तों ये जो दवाई है ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड, मतलब ये एक प्रकार का स्टेरॉइड होता है जो कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्लास की दवाई होती है। बात करें भाई स्टेरॉइड की, तो दोस्तों जो ये स्टेरॉइड होते हैं ये मुख्य रूप से तब दिए जाते हैं जब व्यक्ति के कहीं पर इन्फ्लामेशन हो गया हो, सूजन आ गई हो और वो ना जा रही हो। ये सूजन स्किन पर हो सकती है और बॉडी के अदर पार्ट पर भी हो सकती है, तब डॉक्टर ये betamethasone injection का उपयोग करते हैं। फ्रेंड्स अब हम फटाफट आपको बता देते हैं कि भाई इसके यूजेस क्या-क्या हैं। जैसा कि दोस्तों हमने आपको बताया कि betamethasone एक स्टेरॉइड दवाई है। इसका उपयोग दोस्तों मुख्य रूप से सूजन, अगर आपके शरीर में कहीं पर स्वेलिंग है, इन्फ्लामेशन है, तो उसको कम करने के लिए डॉक्टर इसका इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों देखते हैं कि कौन-कौन सी कंडीशन है। कंडीशन में दोस्तों शामिल है रूमेटॉइड डिसऑर्डर, जैसे कि अगर किसी व्यक्ति को रूमेटॉइड अर्थराइटिस है या फिर दोस्तों उसके सिस्टमिक ल्यूपस है, तब दोस्तों इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर करते हैं। स्किन डिजीज हो गई, जैसे कि डर्मेटाइटिस हो गई या सोरिएसिस हो गई, नहीं जा रही है, तब भी डॉक्टर इसका इस्तेमाल अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से करते हैं। एलर्जी की स्टेट हो गई, जिसमें दोस्तों जो है अस्थमा वगैरह आता है, अगर किसी पेशेंट को अस्थमा है, एंजियो इडेमा है, इमेज में दिख रहा होगा, तो उसको ठीक करने के लिए भी डॉक्टर इस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों इसका उपयोग preterm labour to speed the development of the baby's lungs, कहने का मतलब है कभी-कभी क्या होता है कि जो बेबी होता है वो टाइम से पहले जन्म ले लेता है तो उस कंडीशन में उसके फेफड़े आपस में चिपके ना, फेफड़ों को ग्रोथ, फेफड़ों की ग्रोथ बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं ये दवाई डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों आपने जाना इसके उपयोग। साथ ही दोस्तों इसका उपयोग क्रॉन्स डिजीज जैसे कि कैंसर्स हो गए, ल्यूकीमिया, उसके भी उपचार में वहाँ पे जो स्वेलिंग इन्फ्लामेशन आ जाता है उसको भी कम करने के लिए डॉक्टर ये दवाई अपने एक्सपीरियंस के अनुसार मरीज को देते हैं। तो ये थे इसके उपयोग जो कि आपने डिटेल में जाना। हो सकता है कि डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको किसी दूसरी कंडीशन में रिकमेंड करे। तो अब दोस्तों बात कर लेते हैं भाई ये इंजेक्शन कहाँ पर लगाया जाता है। तो दोस्तों ये इंजेक्शन आईएम मतलब जो है आपके मसल में लगा सकता है डॉक्टर, और डायरेक्ट जो है आपकी नस में आईवी भी दे सकता है। वहीं पे दोस्तों अगर बात करें साइड इफेक्ट के बारे में, तो साइड इफेक्ट में जैसे कि सर में दर्द होना, डिप्रेशन के लक्षण दिखाई देना, मूड में बदलाव होना, स्लीप प्रॉब्लम्स मतलब नींद आने में उसे दिक्कत होना, नंबनेस, टिंगलिंग, ये सारे इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं। साथ ही दोस्तों डिसकलरेशन होना, और दोस्तों इसमें जो है मसल वीकनेस होना, नोजिया वॉमिटिंग की दिक्कत होना, ब्लूटिंग की समस्या होना, ये इसके सारे साइड इफेक्ट हैं। दोस्तों अगर आपको ऐसा कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई देता है इंजेक्शन लगने के बाद, तो उसके बारे में आप अपने डॉक्टर से बोल सकते हैं ताकि वो फर्दर उसका ट्रीटमेंट कर सके। वहीं पे दोस्तों बात करें कि भाई इस इंजेक्शन को लगाते समय क्या सावधानी रखनी है, तो सबसे पहले सावधानी यही है, अगर किसी पेशेंट को इस betamethasone दवाई से एलर्जी है, एलर्जी रह चुकी है पहले, तो इसका इस्तेमाल ना करें। साथ ही जो महिला प्रेग्नेंट है उसमें इस इंजेक्शन को सावधानी पूर्वक उपयोग करना है। साथ ही जिनको लीवर की कोई गंभीर बीमारी है उस केस में भी इस इंजेक्शन को सावधानी पूर्वक प्रयोग करना है। तो दोस्तों ये था betamethasone injection के बारे में वीडियो। आशा करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने YouTube channel simple pharmacy study को भैया सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। टेक केयर, बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।